दोस्तो अगर आप भी अपने पैसे को post office के अंदर 5 सालों के लिए जमा करना चाहते हैं तो post office के अंदर mainly आपके पास केवल 2 ही option होते हैं 5 सालों के लिए एक होता है post office की time deposit, term deposit या फिर fixed deposit आप कुछ भी बोल सकते हैं दूसरा option होता है NSC यानि की National Savings Certificate post office की केवल ये 2 ही scheme है जो आपको 5 सालों के लिए पैसा जमा करने की facility देती है तो अगर आप भी post office के अंदर 5 सालों के लिए पैसा जमा करवाना चाहते हैं तो इस वीडियो को end तक जरूर देखेगा क्योंकि आपको conclusion मिल जाएगा कि कौन सी scheme में आपको पैसा invest करना चाहिए और कौन सी scheme से बचना चाहिए नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है राकेश और आप देख रहे हैं Banking Baba YouTube Channel तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कुल ऐसे 6 point के बारे में जिनको compare करने के बाद आपन देखेंगे कि कौन सी scheme आपके लिए best option हो सकती है तो सबसे पहले ही बात कर लेते हैं interest rate की तो देखें post office की जो 5 साल वाली fixed deposit है उसके अंदर आपको interest rate मिलता है 7.5% का वहीं जो national saving certificate scheme है वहाँ पे आपको 7.7% का interest देखने को मिल जाता है जो की annual basis पे compound किया जाता है तो देखने में तो national saving certificate का interest ज़्यादा लग रहा है लेकिन आई ये देखते हैं calculation के हिसाब से तो लेट से अगर आप 1 लाग रुपे जमा करवाते हैं तो पहले साल का interest बनेगा post office की fixed deposit के अंदर वहाँ से बनेगा आपको 7.714 रुपे वहीं अगर आप national saving certificate में पैसा जमा करवाते हैं तो पहले साल का interest बनेगा 7.700 रुपे तो देखिए कैसे post office की जो fixed deposit है कम interest rate होने के बाद भी वहाँ पे आपको ज्यादा interest मिल जाएगा क्योंकि यहाँ पे quarterly compounding होती है जिसको की चक्रवर्ती ब्याज बोला जाता है तो यहाँ से आपको क्या है कि ज्यादा interest मिलता है quarterly basis पे आपका पैसा compound होता जाता है लेकिन national saving certificate के अंदर आपको annual basis पे compounding देखने को मिलती है post office की जो fixed deposit है वहाँ से जो भी interest बनेगा हर साल का वो पहले साल का interest आपके saving account में transfer कर दिया जाएगा मतलब कि अगले साल जो interest बनेगा वो भी आपका 1,00,00 रुपे पे पी आएगा और आप उस पैसे को निकाल के use कर सकते है अगर आप नहीं निकालते हैं उस पैसे को saving account में पढ़ा रहेगा वहाँ पे आपको post office का saving account है उसका 4% का interest देखने को मिलेगा तो total आपका 5 सालों में 1,00,00 के उपर interest बन जाएगा 38,570 रुपे 38,570 रुपे 1,00,00 के उपर अपने example देखा वहीं अगर आप national savings certificate में पैसा जमा करते हैं यहाँ से आपको interest हर महीने हर साल नहीं मिलता है 5 सालों की scheme है starting में पैसा जमा कराये तो 5 सालों के बाद में ही आपको सारा पैसा एक साथ मिलेगा तो आप देख सकते हैं अगर आपको annual interest चाहिए तो आप 5 एर की fixed deposit में जमा कर सकते हैं अगर आपको annual interest नहीं चाहिए आप चाहते हैं पैसा 5 साल पड़ा रहे compounding का benefit मिले तो national savings certificate में जमा कर सकते हैं national savings certificate में 5 साल बाद में 1,00,00 रुपे जमा करने पे लेकिन overall आप 5 साल का compounding करेंगे तो national savings certificate के अंदर आपको ज़्यादा interest मिल रहा है तो आपको समझ में आ गया होगा difference दोनों के अंदर अगर आपको हर साल का interest चाहिए तो आपको fixed deposit में पैसा जमा करना चाहिए अगर आपको हर साल का interest नहीं लेना तो आप national savings certificate में जमा कीजिए क्योंकि दोनों का interest rate जो है वो same ही होता है लगबग क्योंकि जो quarterly compounding है वो अगर आप उसको annualized पे लेके जाएंगे तो interest rate लगबग बराबर ही बनता है अब बात करते हैं दूसरे और तीसरे point की जो की है tax benefit और TDS दोनों point को एक साथ ही cover कर लेते हैं तो देखे दोनों ही scheme आपको section 80C की deduction में eligible होती है यानि कि जिस साल में भी आप account open कर वा रहे हैं उस साल में section 80C के अंदर डेड़ लाग रुपए तक की आप deduction claim कर सकते हैं अगर आप old tax regime में आते हैं तो उसके अलावा यहां से जो भी आपको interest income होईगी वो पूरी तरह से taxable होने वाली है चाहे आप post office की fixed deposit में जमा करो चाहे आप national saving certificate के अंदर जमा करो अब देखे national saving certificate के अंदर खास बात क्या है जो interest आपका taxable है वो आपको हर महीने यानि कि हर महीने हर साल आपको interest नहीं मिल रहा वो पहले साल का जो भी interest बना वो दूसरे साल invest हो गया automatically क्योंकि वहां पे आपको compounding का benefit मिल रहा है चो तो दूसरे साल में वो पैसा invest हुआ उस दूसरे साल में आपको जितना भी interest amount था आप उसको भी ATC के अंदर deduction में claim कर सकते हैं क्योंकि वो आपका NAC में ही invest किया गया है तो चार सालों तक जो आपको interest मिलेगा जो आपका national saving certificate में दुबारा से जमा होता जाएगा उस interest amount की भी आप ATC के अंदर deduction ले सकते हैं लेकिन condition वो ही ये maximum 1,50,000 रुपए की ही available होती है और आप old tax regime के अंदर आने चाहिए उसके अलावा TDS की बात करें तो देखे post office की 5 year की जो fixed deposit है वहाँ पे अगर आपका interest हर साल का interest अगर आपका 40,000 रुपए से ज़्यादा बनता है अगर आप एक senior citizen है तो 50,000 रुपए से ज़्यादा interest बनता है तो TDS काटा जाएगा आपके interest में से अब लगबग अगर आप 5,000,000 रुपए जमा करवाते हैं साड़े साथ के interest rate से तो आपका जो interest बनेगा हर साल का वो 40,000 से कम ही होगा अगर आप 5,000,000 रुपए से ज़्यादा जमा करवाते हैं तो आपका पैसा जो है वो TDS की लिमिट में आ जाएगा और वहाँ से आपके interest के उपर 10% के rate से tax deduct होने लग जाएगा लेकिन अगर आप form 15G या फिर form 15H भर के हर साल अपने नए financial year के start में ही post office इसके अंदर जमा करवा देते हैं तो TDS भी नहीं काटा जाएगा यह form कब applicable होता है जब आप income tax limit में नहीं आते हैं basic exemption limit से income आपकी कम होती है तो उसी case में आप यह form भर सकते हैं और वही national saving certificate में आपको interest हर साल नहीं मिल रहा तो यहाँ पे TDS भी नहीं लगता है पांचवे साल में आपको सारा पैसा एक साथ मिलता है तो उस condition में TDS नहीं काटा जाता है लेकिन interest दोनों scheme में taxable होता है हर साल का interest जो बन रहा है वो आपको income मानना पड़ता है accrual basis पे और वहाँ से आपको खुद से tax pay करना होता है अगर आप slab में आते हैं तो income from other sources में interest का option आता है वहाँ पे आपको declare करना होता है क्योंकि आज कल pen card आपका link हो गया है तो automatic आपके AIS में और form 26 AS में ये detail reflect हो जाती है उसके बाद में account extension की बात करें तो जैसे कि bank के अंदर fixed deposit को renewal का option मिलता है यानि कि 5 साल के लिए आपने पैसा जमा करवाए तो आप उसको auto renew करवा सकते हैं अगले 5 सालों के लिए तो post office की भी fixed deposit के अंदर आपको ये facility मिल जाती है extension की आप account open करवाती time बोल सकते हैं instruction दे सकते हैं post office को कि आपकी account को अगले 5 सालों के लिए extend किया जाए या फिर आप कभी भी beach में भी inform कर सकते हैं कि आपके account को 5 सालों के लिए extend किया जाए जिसमें paper work थोड़ा सा कम हो जाएगा आपका वो ही account अगले 5 सालों के लिए आपको पैस वापस ना मिलकरके आपको post office के अंदर उसको जमा करके अपना पैसा लेना पड़ता है और आप उसको दुबारा से invest करना चाहें तो कर सकते हैं जब extend करवाएंगे जिस date पर लेट से आप 2028 के अंदर extend करवा रहे हैं तो 2028 के अंदर जो date पर interest rate चल रहा होगा वो ही interest rate आपको मिलेगा अभी का interest rate आपको नहीं मिलेगा चाहे post office की fixed deposit हो या फिद national savings certificate हो तो extension का rule एक दम सेम है safety और security की बात करें तो दोनों ही condition में आपका पैसा government of India के पास जा रहा है post office के अंदर जा रहा है पूरी तरह से आपका पैसा safe है बिलकुल भी आपके पैसे के उपर risk नहीं आता है अब बात करते हैं सबसे important point की premature closure की तो देखे अभी recently जो rule में change हुआ है उसकी भी बात करेंगे तो अभी तक क्या होता था post office के अंदर अगर आप 5 साल की fixed deposit करवा रहे हैं तो 6 महीने तक तो उस पे lock in रहता था आप उसको बंद नहीं करवा सकते थे उसके बाद में आप उस fixed deposit को कभी भी बंद करवा सकते थे और आपको 1.5% की penalty लगती थी वो penalty आपके कम हो जाती थी उसके बाद में आप उसको कभी भी बंद करवा सकते थे easily National Saving Certificate पांच साल की Scheme है उसको आप पहले भी बंद नहीं करवा सकते थे अभी भी बंद नहीं करवा सकते आपने 5 साल के लिए पैसा जमा करवा दिया तो 5 साल का Lock-In रहेगा उस Account पे अगर कोई Account Holder की Death या मृट्थिव अगर हो जाती है तो उस Condition की बातपन नहीं कर रहे हैं उनके अलावा किसी भी कंडिशन में अकाउंट को बंद नहीं करवाया जा सकता 5 साल तक Post Office की Fix Deposit में 6 महीने का लोकिन था आप उसको बंद करवा सकते थे लेकिन अब जो रूल में चेंज किया गया है Post Office की Fix Deposit को आप 4 सालों तक बंद नहीं करवा सकते और अगर आप अगले पांचुए साल में भी बंद करवाते हैं तो आपको जो interest rate मिलेगा वो मिलेगा post office के saving account का यानि कि आपको जो interest rate बताया गया था साड़े 7% और अगर आप 4 साल के बाद में emergency में बंद भी करवा लेते हैं तो आपको interest मिलेगा केवल और केवल 4% का बहुत ही ज़्यादा आपको नुकसान हो जाएगा 3.5% का loss हो जाएगा आपको एक साल के उपर तो 4 साल आपने पैसा रखा है तो 4 से आप गुणा कर लीजी आपको 5 सालों के अंदर कितना नुकसान हो जाएगा तो अभी तक तो क्या होता था post office के fixed deposit एक अच्छा option था क्योंकि आप उसको कभी भी बंद करवा सकते थे लेकिन अब आपको post office के fixed deposit में पैसा invest ना करके national savings certificate में invest करना चाहिए क्योंकि 5 सालों तक आप ऐसे अब दोनों स्कीम को लगबग बंद नहीं करवा सकते और interest अगर आपको हर साल का interest लेना है आप चाहते हैं कि आप 10-15 लाग रुपय एक साथ invest करें और वहां से आप 5-7 जार जो भी interest बनता है वो आपको हर महीने interest income होती रहे क्योंकि आपको घर कर चलाने के लिए कुछ लोग होते हैं ऐसे उनको हर महीने interest चाहिए तो उस condition में आप पैसा invest कर सकते हैं post office की fixed deposit के अंदर otherwise अगर आप 5 साल के लिए पैसा रख के छोड़ना जाते हैं तो national saving certificate ही एक मातर अब अच्छा option है post office के अंदर fixed deposit वाला option आप अच्छा नहीं है क्योंकि वहाँ पे आपको compounding का benefit वैसे ही नहीं मिल रहा है क्योंकि हर साल का interest आपका payout कर दिया जा रहा है तो national saving certificate में आप अपना पैसा डाल सकते हैं उसके अलावा और कोई वीडियो आप देखना चाते हैं वहाँ पे आप join कर सकते हैं जहाँ पे आपको हम जितने भी वीडियो बनाते हैं उससे related आपको calculator प्रोवाइड किये जाते हैं इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आपसे फिर किसी नए और interesting वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा